हेलो गाईज, आई हैं मुतकर्स and you are watching MopiCompTick आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे पनी ब्लॉगर की वेबसाइट के ब्लॉग पोस्ट में टॉप थ्री प्रोड़क्ट का बॉक्स एड़ कर सकते हैं वहाँ पर आप कैसे शो कर सकते हैं कि नी टॉप थी प्रोड़क्ट को या फिर आप कोई भी वहाँ पर प्रोड़क्ट का रिवी डालते हैं तो वहाँ पर कैसे आप इस बॉक्स को एड़ कर सकते हैं जिससे कि आपका जो ब्लॉगर का पोस्ट है वो और भी ज्यादा साफ सु को करना चाहते हैं तो यह आप कैसे कर सकते हैं अपनी वेबसाइट पर इसके लिए पूरा वीडियो लाज तक जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स भी क्लियर कर दूँगा और सारे आपको अच्छे से स्टेप्स बताऊंगा कि आप कैसे अप सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंद मिलते रहेंगे जैसे हम कोई वीडियो अप्लोड करते हैं अगर आप अपने ब्लॉग पोस्ट में कोई ऐसा टॉप थ्री प्रोड़क्ट का बॉक्स एड़ करेंगे तो कैसा लगेगा आपका जो ब्लॉग पोस्ट है उस जो डिवाइस किसी भी डिवाइस में अगर आप अपने ब्लॉग पोस्ट को ओपन करेंगे तो वहां पर बहुत ही अच्छा लगेगा आपके ब्लॉग के लोग को खराब नहीं करेगा तो भी चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर सो यहां पर आप देख सकते हैं यहा अपनों दिखाता हूं कि मैंने एक्जांपल आप फ्री ब्रोड़क्ट बॉक्स का जो एक यहां पर मानले यए मैंने अपने ब्लॉग पॉच्ट में टोप्स फ्री गैजिक्ट के ब्लॉग को यहां पर एड्ग किया हुआ है पर आप देख सकते हैं जैसे इस इमेस बर करसर लेके जाता हूँ यह जूम इन होती है तो कभी संदार एफेक्ट लगता है इसके नीचे आप देख सकते हैं जो मैंने इसका टाइटल है प्रोड़क्ट का टाइटल वो दिया हुआ इसके नीचे आपको इस्टार रेटिंग का ऑप्सन मिल जाता है इसके बाद में यहां पर आप डिस्क्रिप्शन भी इसकी एड कर सकते हैं कि गैजट आपका जो है या फिर मान लीजे कोई भी प्रोड़क्ट आप यहां पर रेट कर रहे हैं उसके बारे में यहां पर बता सक सकते हैं नीचे आप को चेक प्राइब कर सकते हैं यहां पर आप अपर सकते हैं यहां फिर आपस सकते हैं यहां है किस तरीके से यहां पर सो होगा सो यह अभी आप देख सकते हैं कि जो पूरा बॉक्स है वो कुछ इस ऐसा सो करेगा जब आप अपने ब्लॉगर के पोस्ट में एड़ कर देंगे सो अभी मैं आपको कंपेर करके दिखाता हूं कि आपका जो अभी बॉक्स है मोबाइल डिवाइस में कैसा लगेगा और टैबलेट में अगर कोई उपन करता है तो किस तरीके से लगेगा एंस्पेक्ट के ऑपने पर जाते हैं वहां पर कुछ तरीके से आपका जो प्रोड़क्ड बॉकस है सो करेगा यहांपर आपका इमेज़् रहा होगा इसके नीचे आप बटन जैसे कि आपका laptop में सो कर रहा था या पर computer screen पर सो कर रहा था सो जो product का box है वो side में दिखाई दे रहा था laptop की बड़ी screen पर सो अगर आप mobile में उसको open करेंगे तो जो second or third product है वो जश्ट नीचे सो करेंगे लेकिन काफी अच्छे लगते हैं काफी ज़्यादा responsive हैं सो कुछ इस तरीके से आपका जो blog post है mobile device में लगे तो यहाँ पर मैं आपको tablet में करके दिखाता हूँ tablet में अगर आप open करेंगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर show करेगा आपका जो website का blog post है सो कुछ ऐसा आपका blog post लगेगा अलग-अलग devices में यह आपने देख लिया चलिए अभी जानते हैं कि कैसे आप इसको अपने blog post में add कर सकते हैं क्या-क्या steps होने वाले हैं सारे steps को आपको अच्छे से समझना है और एक-एक steps को अच्छे से follow करना है तब ही आपका जो यह top 3 product का box है आपके blogger post में so करेगा वाँ पर अच्छा लगेगा सो इतना कर लेने के बाद में आप अपने blog को काफी शांदार मना सकते हैं इस वीडियो को पूरा लाज तक जरूर दे किये चलिए अभी जानते है कि कैसे आप अपने blogger के post में इसको एड़ कर सकते हैं सो सबसे पहले आपको affiliatable.io इस website पर आ जाना है इसका link मैं आपको description box में भी दे दूँगा सो यहाँ पर description में जो link दिया है उस पर click करके भी यहाँ पर आ सकते हैं सो यहाँ पर आने के बाद में आपको यहाँ पर sign up free forever का option दिखाई दे रहा है यहाँ पर click करके आपको सबसे पहले sign up कर लेना है यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है last name डालना है email address डालना है और password डालकर यहाँ पर जो consent है उसको दे देना है उसके बाद में आपको यहाँ I am not a robot पर click करके आपको capture भी फिल कर देना है इतना करने के बाद में आपको register कर लेना है जैसी आप register करते हैं तो आपको कुछ लगबग 24 गंटे तक wait करना पड़ेगा आपका account है जो अपरूव होगा अपरूव होने के बाद में आपका जो account है वो यहाँ पर login होना शुरू हो जाएगा आपको अपना account है उसको login कर लेना है चलिए मैं अपना account login करता हूँ और सारे steps आपको आगे बताता हूँ so account approve होने के बाद में जब आप login करेंगे so login करने पर आपको कुछ इस तरीके से जो आपके affiliatable account का dashboard है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको installation वाले option में यहाँ पर दो option दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर अगर आपकी wordpress पर website है तो आपको एक plugin डाउनलोड करके इसको अपने wordpress की website पर install कर लेना है लेकिन मैं आपको blogger के लिए बताने वाला हूँ so blogger में कैसे आपको इसको करना है वो जान लेते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर website का option जो मिल रहा है यहाँ पर आपको नहीं website को add कर लेना है जिस website पर आप blog post पर show करना चाहते हैं इसको इसमें मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूँ यहाँ पर आपको इसके free version में सिर्फ एक website add करने को मिलेगा एक website ही आप यहाँ पर add कर सकते हैं अगर आप website पर किकाम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है अलग-अलग वेपसाइट को एड़कर लेना है एड़आलेध आपसन पर यहां पर आपको आ जाना है और यहां पर आपको स्टोर करना हैं यहरा इमेज़ॉन मिख्याओ से प्रोड़क्ट को एड़ करेंगा न चाहते हैं वह भी डाल सकते हैं लेकिन आप सिर्फ Amazon से ही नहीं बाकी आप कई सारे स्टोर से भी यानि फिलिप कार्ड से कहीं से भी यहाँ पर एड़ कर सकते हैं उसका तरीका मैं आपको बताऊंगा लेकिन यहाँ पर आपको अगर Amazon.in से करना चाहते हैं तो उसको सेलेक्ट कर लेना है इतना करने के बाद में आपको यहाँ पर अपने जो Amazon का ट्रेकिंग आइडी है उसको यहाँ पर डाल देना है ट्रेकिंग आइडी डालने के लिए आपको अपने अफिलेट जो आपका Amazon अफिलेट एकाउंट है वहाँ पर आपको लॉग इन कर लेना है login करने के बाद में आपकी जो affiliate store की ID है वहाँ इसको यहाँ पर डाल देना है चलिए मैं अपने store की ID copy कर लेता हूँ इसको copy करने के बाद में अब आपको इसको paste कर देना है और जो Amazon API key का option दिख रहा है इसको आप छोड़ सकते हैं अगर आपके पास Amazon API key है तो वहाँ इसको डाल सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो इसको छोड़ सकते हैं ऐसे ही आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इसना करने के बाद में आपको save कर देना है save करने के बाद में यहाँ पर आपकी website successfully save हो गई है अब आपको मैं बताता हूँ कैसे आप top 3 box को add कर सकते हैं याँ पर आपको comparison table, product box, pros and cons box, top 3 box, rating box, versus box आपको कई सारे ऐसे option मिल जाते हैं लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको top 3 box का gadget है उसको कैसे add करते हैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ चलिए जानते हैं कि आप कैसे ये कर सकते हैं आगे आनी वाली वीडियो में आपको ये सारे जो box हैं ये कैसे add करने हैं इनके बारे में आपको बता दूँगा सो इतना करने के बाद में अब आपको वापस अपने dashboard पर आ जाना है dashboard में आने के बाद में अगर आपकी blogger पर website है सो आपको इस code को copy कर लेना है नीचे वाला जो यहाँ पर आपको code दिया गया है इसको copy कर लेना है copy करने के बाद में अब आपको अपनी blogger की website पर आ जाना है यहाँ पर आने के बाद में अपको theme वाले option पर जाना है और आपको अपनी website का जो HTML को डिट करना edit HTML वाले option पर जाना है और जो आपका header है header के नीचे आपको यहाँ पर इस code को paste कर देना है इस code को paste करने के बाद में अब आपको जो अपकी theme है उसको save कर देना है मैंने पहले से code add किया है तो इसके लिए मैं भी आपर यह code हटा देता हूँ सो आपको इतना करने के बाद में code को save कर देना है save करने के बाद में अब आपकी जो website है वो ready हो चुकी है आपकी जो top 3 box है उसको add कर सकते हैं आप सो वापस आपको उपने affiliate विल के account में आ जाना है अब इतना करने के बाद में आपको आपका जो top 3 box option है वहां पर आजाना है यहां पर आपको एक टॉप 3 box को free में add करने का option मिलता है यानि कि जो एक style है एक theme है उसको add कर सकते हैं आप वैसे तो कई सारे यहां पर top 3 box add कर सकते हैं लेकिन जो आपको उसका theme है वो एक ही मिलेगा free version में जो कोई यह बड़ी बात नहीं है यहां पर आप आप इतना तो करी सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने दो box पहले से ही add किये हैं मैं आपको open करके दिखा देता हूं यहां पर तो एक जो box मैंने अभी aid किया है अपनी website में वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर show कर रहा है मैं आपको एक नया box बना के दिखाता हूँ कि आप कैसे अपनी website में एक नया table aid कर सकते हैं हुँ किसके यहाँ पर मैं बैक करता हूं अपने टॉप स्टायल करके लिए यहाँ पर पर नीचे बाप करेंगे तो इसकी वरजर करना पड़ेगा लेकिन free में आपको कई सारे option मिलते हैं तो आपको paid लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी इतना करने के बाद में आपको open post editor पर click करना है और इसको save कर देना है save करेंगे जैसे ही तो आपका जो post editor है यहीं कि इस top 3 box credit करने का जो option है वो open हो जाएगा इतना कर लेने के बाद में अब आपको यहाँ पर aid product पर click करना है aid product पर click करने के बाद में जो आपको सबसे उपर option दिखाई दे रहा है यह उसके लिए है जिसने product API जो Amazon का API ही उसको aid किया है लेकिन इसकी आपको जरूरत नहीं है इसके लिए आपको यह उपर वाला option छोड़ देना है अगर आपने API की aid नहीं की है तो इतना करने के बाद में आपको product title वाले option पर आ जाना है यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ कि आप कैसे जो आपका जो top 3 box है वहाँ पर कैसे आपको product aid करने है यहाँ पर आने के बाद में अगर आप Amazon से एड़ करना चाहते है तो आपको Amazon की website पर आ जाना है अब flip card से भी यह कर सकते है मैं आपको flip card का option भी बता दूँगा चलिए मैं flip card भी open कर लेता हूँ flip card पर open करने के बाद में अब मैं यहाँ पर आपको product aid करके दिखाता हूँ मैं कोई भी product ले लेता हूँ इस यह apple watch पर मैं click करता हूँ यह product जो है इसको aid करना मैं आपको बताऊंगा सो सबसे पहले आपको इसका जो title है उसको copy कर लेना है यहाँ पर copy कर लेने के बाद में आपको product title जो option है वहाँ पर paste कर देना है या आपका product title हो जाएगा feature title में आप यहाँ पर description aid कर सकते है या feature ही लिख सकते है अगर आपको जो भी feature का नाम देना है वह यहाँ पर एड़ कर सकते है उसके बाद में दूसरा option दिया है बटन लिंक का बटन लिंक में आप दो बटन अगर एड़ करना चाहते हैं तो दो लिंक दे सकते हैं यहाँ पर अगर आपको एक ही बटन एड़ करना है तो आप यहाँ पर लिंक एक दे सकते हैं यहाँ पर आने के बाद में अब आपको जो इसका एफिलियेट लिंक है उसको क कर देना है अब इसके बाद में आपको यहां पर एक second option मिलता है बटन वन टेक्स्ट बटन वन टेक्स्ट में यहां पर आप इस बटन का जो आपने बटन वन लिंक दिया है इसका यहां पर आप टेक्स्ट कर सकते हैं यहां पर बाई नाओ यहां दे देता हूं बाई नाओ पर यहां देने के बाद में button to text जो है यहां पर अगर आप दूसरा link डालते हैं दो buttonate करना चाहते हैं तो यहां पर आप button to text में यहां पर भी आप कुछ डाल सकते है buy now check price इस तरीके से तो अगर आप यहां पर buy now button पर buy now नहीं लिखेंगे यहां पर कुछ भी टेक्स नहीं लिखेंगे तो वहां पर check price का option वहां पर default में आपको show करेगा यहां पर आप star rating दे सकते हैं जो आपकी rating में आप पर show कर रही थी मैं यहां से description को copy कर लेता हूँ मैं यहां से एक line को copy करके इसको यहां paste कर देता हूँ paste करने के बाद में यहां पर इसको आप list में भी बना सकते हैं मैं list create कर लेता हूँ list बनाने के लिए आपको list के option पर click करना है उसके बाद में इस तरीके से आप यहाँ पर list बना सकते है जैसे आप blogger में कोई post एड़ कर सकते हैं उसी तरीके से यहाँ पर आपको कई सारे option मिलते हैं उसमें आप link भी add कर सकते हैं आप अपने text को अलग अलग तरीके से edit कर सकते है इतना करने के बाद में आपको एक option मिलता है image URL 1 यहाँ पर आप image को add करने के लिए image का जो address को copy कर लेंगे यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको करना है इस product का image मैं वहाँ पर show करना चाहता हूँ यहाँ से आपको इसका copy image address पर click करके copy कर लेना है और इसको यहाँ पर paste कर देना है अगर आप flip card से product को add करना चाहते हैं तो flip card में जाने के बाद में आपको same procedure को follow करना है आपको इसका जो title को copy कर लेना है इसके बाद में आप इसका जो image address है उसको copy करके उधर paste कर सकते हैं इसका description भी copy करके वहाँ पर दे सकते हैं इतना आप same procedure इसको कर सकते हैं और flip card के लिए आप कई सारे affiliate program जैसे आयानर, deals, queue links वगएरा को join करके वहाँ से affiliate link को वहाँ पर ढाल सकते हैं इस तरीके से आप यहाँ पर product को add कर सकते हैं इतना करने के बाद में आपको save कर देना है इसको save करने के बाद में जो आपका product है वो कुछ इस तरीके से save हो जाएगा यहाँ पर show करने लगीगा इस तरीके से आप अगले दो product जो हैं इसी procedure के साथ में add कर सकते हैं तो अभी मैंने एक प्रोड़क्ट आपको एड़ करकी दिखाया अब आप इसी के जैसे दो प्रोड़क्ट और एड़ कर सकते हैं यहाँ पर अपनी जो आपका टॉप थ्री बॉक्स है उसके अंदर अब यहाँ पर जो आपको लेप साइड में उप्सन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर आपको थीम कलर में आपको जो आपसन मिलते हैं यहाँ पर आप इसका जो थीम कलर है उसको चेंज कर सकते हैं मैं रेड करना चाहता हूँ या फिर ब्लू कोई भी कलर यहाँ पर आप अपनी थीम के कार्डिंग भी कलर यहाँ पर दे सकते हैं सो मैं यहलो कर देता है affiliate का या फिर इसी तरीके से आप यहां पर कर सकते हैं बटन का अगर आपको text edit करना है वहाँ पर आप button में no follow sponsored या फिर do follow link देना चाहते है तो इस तरीके से आप पर कर सकते हैं उसके बाद में इसका जो button text मैंने आपको बताया था उसको यहां पर change कर सकते हैं button तो तरह सकते हैं और बटन को अगर सारे हैं तो सरे किसे सकते हैं कि कर सकते है कि एक रेचनी सकते हैं एक तरीके बिरने से आपका बटन हो जाएगा इस तरीके से अपनी theme के recording इतना कर सकते हैं, अभी इसके बाद में, आपको product setting में, यहाँ पर option मिलते है, link image, यानि कि आपका image है, उसमें आपका जो affiliate link है, वो देना चाहते है, या नहीं, यहाँ से yes पिकर देना है, काफी अच्छा रहेगा, इसके बाद में, इसको save कर सकते हैं, आप यहाँ से सेव करने के बाद में अब आप जब तीन प्रोड़क्ट को एड़ कर लेंगे उसके बाद में आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं चलिए मैंने जो पहले से प्रोड़क्ट एड़ करके रखे हैं उन पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप कैसे ये करेंगे तो यहां पर मैंने जो product aid की थे यह आप देख सकते हैं मैंने तीन जो aid किये थे इतना करने के बाद में जो आपको पहले procedure बताया था उसके बाद मैं आपको यहां से copy HTML पर click करना है आपको जो sort code का option मिलता है या आपका wordpress के लिए wordpress में आप sort code के दूरू अपने post में aid कर सकते ह उसके बारे में मैं आगे आने वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा कि आप wordpress में पर कैसे इसको यूज कर सकते हैं फिलाल में मैं blogger के लिए बता रहा हूँ तो blogger में आपको aid करने के लिए copy HTML पर click करना है और आप इतना करने के बाद मैं आपको blogger के dashboard में आ जाना है जहां आपको post-aid करना है सो चलिया मैं पूस्ट का option में आ जाता हूं और यहां पर new post पर click करता हूं निफ पर click करने के बाद में अब आपको यहां पर जैसे आप सब कुछ करते है P posted करने के लिए यहां पर title दे सकते हैं चलिए मैं ec title यहाँ पर दे देता हूं कुछ भी title मैं यहां 3 the gadgets इह tutorial दे दिया इसके बाद में आपको जो आपका स्ट जेसं थरी के से आप लिखते हैं कुछ भी आपर लेख सकते हैं कितना रणने के बाद में अब जब आप फोस्ट लिख लेंगे इसके बाद में आपको HTML view वाले option पर आजाना HTML view वाले option में आने के बाद में अब आपको जो आपका HTML code आपने माँ से copy किया था उसको यहाँ पर paste कर देना है paste कर देने के बाद में अब आप यहाँ पर अगर compose view में जाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से पर आपको मैं दिखाता हूँ कि अगर आपका जो यह table है यह आपके post में only कैसे दिखेगा यहाँ पर आपको compose view में कुछ इस तरीके से दिख रहा है इसके लिए आपको preview पर क्लिक करना है preview पर क्लिक करने के बाद में अब आप यहाँ पर देखेंगे कि जो यह product है यह यहाँ पर मैंने title दिया यह title भी देख सकते हैं कुछ इस तरीके से काफी सांदार तरीके से यहाँ पर show कर रहे है यहाँ पर आप देख सकते हैं star rating जो description दिया था check price button यह सब कुछ यहाँ पर अच्छे से show हो रहा है इतला करने के बाद में आपको यह preview जरूर करना है आपके post में यह सई से show कर रहा है उसके बाद में अब आपको इस post को publish कर देना है मैं आपको publish करके भी दिखा देता हूँ बाद में मैं इसको delete कर दूँगा क्योंकि इसमें मैंने कुछ जादा एड़ नहीं किया है तो इसके मैं बाद में delete कर दूँगा अभी मैं publish पर click करूँगा और इसके बाद में आपको दिखाऊंगा कि आपका यह post है कैसा लगेगा सो अभी जो मैंने post aid किया है उस पर मैं click करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसा यह लगने वाला है यहां पर आप देख सकते हैं अब मैं screen को छोटा कर देता हूँ यहां पर आपको असानी से दिख जाएगा सो जो यह हमने top 3 gadget aid किये है वैसे same हमने पहले आपको दिखाया था वीडियो में कि कैसा लगेगा उसी तरीके से यहां पर so कर रहे है जैसे यह मैं इस पर cursor लेके जाता हूँ तो यहां पर काफी अच्छा zoom in effect आता है और यहां पर भी आपका link दिया है affiliate link इस पर कोई click करेगा तो आपका जो product का link है वहां पर जाकर कोई purchase करेगा तो आपको इसका commission मिलेगा इस तरीके से आप इसको affiliate के लिए use कर सकते हैं तो सारा procedure आपको अच्छे से समझ में आ ही गया होगा आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर आपको यह add करना है तो आपको इसी तरीके से सारे जो steps है वो अच्छे से follow कर ले है और सबसे जरूरी चीज़ आपको यह जरूर याद रखना है मैंने आपको पहले बताया था जब मैंने affiliate table dashboard में आपको दिखाया था वहां पर जो आपका code था उसको जरूर आपको अपने HTML में paste करना है अपनी website के जो edit HTML का option होता है वहां पर जाके hit code के नीचे उसको paste जरूर करना है नहीं तो जो यह table है यह आपका so नहीं होगा अच्छे से यहां पर आपका CSS है वो load नहीं होगा so इतना जरूर आपको यहां पर कर लेना है so इसके बाद में आपका यह आसानी से aid हो जाएगा अभी इसके बाद में आपको जो मैं आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको अपनी जो affiliate website वहां पर यह जो बाकी के option दिये हैं comparison table product box pros and con box यह सब कैसे aid करना है आगे आने वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा आप अमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को all पर select जरूर करें जिससे आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करें क्योंकि ऐसे ही मज़ेदार वीडियो हम आगे इसी चैनल पर लाने वाले हैं